Hello everyone, welcome to Indian Kitchen by Rachna Gilotra. आज हम बनाएंगे dal makhani बिल्कुल Dhaba style से, साथ में tandooriroti, जिसे मैं आपको tawe पर बनाने का तरीका बताऊंगी। और ये dal makhani बिना क्रीम के भी इतनी क्रीमी और टेस्टी बनती है कि सब उंगलियां चाटते रह जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले एक बर्तन में हम आधा कप या 120 ग्राम काली उड़द साबुत की दाल ले लेंगे और इसमें थोड़े से राजमा डाल देंगे। अब इसे अच्छी तरह से पानी से वॉश कर लेंगे और इस पानी को हम फेंक देंगे। इसी तरह तीन से चार बार पानी बदल बदल कर इसे वॉश करेंगे और इस पानी को हम फेंक देंगे। और फिर इसमें तीन कप पानी डालेंगे और इस दाल को सात से आठ घंटे के लिए सोक करके रखेंगे। दाल को सोक किए हुए आठ घंटे हो चुके हैं। दाल को सोक करने से इसके पानी में वाइट फोम जैसा आ जाता है, इसे हम ड्रेन कर देंगे। सोक करने से दाल और राजमा एकदम फूल गए हैं। इस दाल को हम प्रेशर कुकर में डालेंगे और अब इसमें पाँच कप पानी डालना है। मखनी दाल को बनने में बहुत टाइम लगता है, इसलिए हमें इसमें पानी भी ज़्यादा ही डालना होता है। अब इसमें हम तीन से चार लहसुन की कलियां डालेंगे और थोड़ी सी हींग डालेंगे। लगभग डेढ़ चम्मच नमक डाल देंगे। इसे पहले बिना ढक्कन के बॉईल होने देंगे। बॉईल करने से ये पानी में जो झाग आ जाता है इसे हम निकाल देते हैं। ऐसा करने से दाल एसिडिटी नहीं करती है। अब इस कुकर को बंद करके एक विसल फुल फ्लेम पर लगाएंगे और फिर 40 मिनट तक प्रेशर कुकर में इसे लो फ्लेम पर विसल्स दिलवाएंगे। ये दाल अच्छी तरह से गल गई है, लेकिन दाल और पानी अभी अलग-अलग हैं, ये अच्छी तरह से मिक्स नहीं हुई है, इसलिए अब हम इसे खुला पकाएंगे। इसके लिए हम इसमें एक कप पानी और डाल देते हैं। साथ ही मैं इसमें 50 ग्राम येलो बटर डाल रही हूँ। अब हमने इसे लो फ्लेम पर पकाना है और साथ ही हम इसे बीच-बीच में चलाते रहेंगे ताकि दाल नीचे लग नहीं जाए। साथ ही हम दाल का तड़का तैयार कर लेते हैं। इसके लिए हम कढ़ाई में पाँच टेबलस्पून ऑयल डालेंगे। ऑयल के गर्म होने पर इसमें एक साबुत लाल मिर्च, आधा चम्मच जीरा और एक टीस्पून अदरक डालेंगे और इन्हें हल्का सा भून लेंगे।
अब इसमें एक बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे। प्याज को हल्का सा भून लेंगे और एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे। प्याज को दो से तीन मिनट तक फ्राई करेंगे। उसके बाद इसमें डालेंगे आधा चम्मच हल्दी, एक चम्मच लाल मिर्च, एक चम्मच धनिया पाउडर, वन फोर्थ चम्मच नमक। नमक हमने इसमें ज़्यादा नहीं डालना है क्योंकि नमक हम पहले ही दाल में डाल चुके हैं और बटर में भी नमक होता है। अब इसको हमने एक मिनट के लिए भूनना है और फिर इसमें दो टमाटर की प्यूरी डालनी है और इसे अब लो फ्लेम पर तब तक भूनेंगे जब तक ये अपना ऑयल नहीं छोड़ दे। देखिए, ऑयल एकदम अलग हो गया है। दाल भी गाढ़ी हो गई है और अच्छी तरह से मिक्स हो गई है। इसे मैंने 40 मिनट तक खुला पकाया है। अब हम इसे तड़के में मिक्स कर देंगे। दाल को मिक्स करने के बाद भी हम इसे 5 से 10 मिनट के लिए लो फ्लेम पर पकाएँगे। dal makhani को जितनी ज़्यादा देर हम खुला और लो फ्लेम पर पकाएँगे, ये उतनी ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। और ये हमारी dal makhani बनकर तैयार हो गई है। ये दाल देखने में ही कितनी टेम्पटिंग लग रही है। अब इसके साथ हम बनाएँगे tandooriroti. नहीं, तंदूर नहीं लगाना है, इसे हम तवे पर ही बनाएँगे। इसके लिए हम एक बॉल में दो कप आटा लेंगे। इसमें एक चम्मच पिसी हुई चीनी डालेंगे। इसमें आधा चम्मच नमक डालेंगे। वन टीस्पून बेकिंग पाउडर डालेंगे और वन फोर टीस्पून बेकिंग सोडा डाल देंगे।
इन सबको आटे में अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें आधा कप दही डालेंगे और दही को हाथ से अच्छी तरह आटे में मिक्स कर लेंगे।
अब इसमें जितने पानी की ज़रूरत हो उतना पानी डालकर आटे को नरम गूंध लेंगे।
इस तरह से आटे को पंच देकर गूंदेंगे, इससे आटा सॉफ्ट बनता है। अब इस पर एक चम्मच ऑयल डालेंगे और आटे को एक बार फिर से गूंथ लेंगे।
अब इस आटे पर थोड़ा सा ऑयल हाथ से इस तरह से लगा देंगे। इससे आटा सूखता नहीं है और एकदम नरम रहता है। अब इसे हम ढककर एक घंटे के लिए छोड़ देंगे। इस आटे को एक बार फिर से सॉफ्ट हाथ से गूंथ लेंगे। अब हमें इसके छोटे-छोटे पेड़े बनाने हैं। अब चकले पर थोड़ा सा सूखा आटा लगाएंगे। अब इसे हम हल्के हाथ से बेल लेंगे। आप अपनी मर्ज़ी की कोई भी शेप इसको दे सकते हैं। मैं इसको थोड़ी सी ओवल शेप दे रही हूँ। अब हम इस रोटी को इस तरह से हाथ में लेकर इसकी एक साइड पर अच्छे से पानी लगाएंगे। और इसे तवे पर डालकर इसको हाथ से हल्का हल्का प्रेस कर देंगे, जिससे कि ये रोटी तवे के साथ चिपक जाएगी। तवे को उल्टा करके गैस पे धीरे-धीरे इसको सेकेंगे। आटे में खमीर की वजह से रोटी में बबल्स बन रहे हैं। तवे को हम गैस पर इस तरह से धीरे-धीरे हिलाते रहेंगे ताकि रोटी पूरी तरह से सिक जाए। तवे को गैस के बहुत पास लेकर नहीं जाना है, वरना रोटी जल जाएगी। हमें इसे थोड़े से डिस्टेंस पर ही रखना है। तवे को उठाकर देखते रहेंगे। जब ये रोटी सिक जाए तब हम तवे को उल्टा कर लेंगे। देखिए, रोटी बहुत अच्छी तरह से सिक गई है। क्योंकि ये रोटी तवे के साथ चिपकी होती है, इसे तवे से अलग कर लेंगे
और रोटी को दूसरी साइड से भी थोड़ी देर के लिए पका देंगे। रोटी पर थोड़ा सा देसी घी लगाएंगे और ये हमारी tandooriroti तैयार है।
Dal makhani और tandooriroti का कॉम्बिनेशन बहुत ही लाजवाब होता है। दाल में हमने बिल्कुल भी क्रीम का यूज़ नहीं किया है, मगर फिर भी ये ढाबे वाली दाल से कम नहीं है। और ये रोटी भी बहुत सॉफ्ट बनी है और क्योंकि ये आटे से बनी है तो पूरा कॉम्बिनेशन ही बिल्कुल हेल्दी है। ये देखिए, ये रोटी एकदम सॉफ्ट है और पीछे से भी बिल्कुल अच्छी तरह से सिकी हुई है। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो इसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा और मेरी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और हाँ, बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा ताकि मेरी लेटेस्ट वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच पाएँ। और मैं अगली वीडियो में आपसे मिलूंगी एक नई रेसिपी के साथ। Thank you all for watching my video.